Hello friends, cook with asma में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए ईद स्पेशल sheer khurma लाई हूँ, जो बहुत ही टेस्टी लगता है बनने के बाद। मैंने इसे बनाया था, मेरे घर वाले इसे बहुत पसंद किए। इसे कुछ हम डिफरेंट स्टाइल से बनाएंगे। एक कटोरी दल मखाना ले लेंगे, इससे पच्चीस काजू बादाम ले लेंगे जिसे हमसे हमने बारीक काट लिया हुआ है। थोड़ी सी किशमिश ले लेंगे, दस से बारह खजूर ले लेंगे जिसका बीज निकाल के हमने उसे बारीक काट लिया है, और सात से आठ छुहारा ले लेंगे जिसका बीज निकाल के हमने बारीक काट लिया। गरी को हमने बारीक खींच लिया हुआ है। सेवैयाँ हमने मोटी वाली ली है। जब भी आप sheer khurma बनाएं तो ये मोटी वाली ही सेवैयाँ लीजिए, क्योंकि इससे आपके शीरखुर्मे का टेस्ट और भी इन्हेंस हो जाता है, बढ़ जाता है। इसे हमने थोड़ा सी तेल लगा के तल लेना है कुछ इस तरीके से कि हल्का ब्राउन हो जाए। फिर एक पैन ले लेंगे, उसमें हमने तीन छोटी इलायची, तीन लौंग डाल देंगे। अब इसमें हम हमने गैस की फ्लेम को स्लो कर देना है। इसमें हम दल मखाना डाल देंगे, उसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे। जब हम दल मखाने को कुछ इस तरीके से लाल करते हैं तो उसमें एक क्रिस्पीनेस आ जाती है, वो शीरखुर्मे में बहुत ही अच्छी लगती है। फिर सारे ड्राई फ्रूट्स जो हमने बताए थे सारे डाल के उन सभी को हल्का हल्का रोस्ट कर लेना है। फिर इसमें हम गरी डालकर उसे भी अच्छी तरीके से थोड़ा सी भून लेंगे। भुनने के बाद फिर इसमें हमने सेवैयाँ डाल देना है। सेवैयों को अच्छे से हम सारी ड्राई फ्रूट्स में मिला लेंगे। इसमें हम एक लीटर दूध डाल देंगे। दूध डालने के बाद शक्कर डाल देंगे, स्वाद अनुसार डालेंगे। हमने एक कप डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। और जो हमने इलायची लौंग डाला हुआ था उसे एक एक करके निकाल देंगे। इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी ही होती है। ये देखिए सेवैयाँ बनके रेडी हो चुकी है। कितनी अच्छी और कितनी परफेक्ट सेवई बनके रेडी हुई है। आप इसे ईद पे ज़रूर बनाइएगा, बहुत ज़्यादा आपके घर वाले और आपके रिलेटिव्स इसे पसंद करेंगे। और बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपकी सेवैयाँ कैसी बनी, और मुझे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।